इस्से साथ बेन का आइकन है उसको भी प्रेस कर ले ताके हमारी हर लेटेस्ट वीडियो अप्लोड होते ही उसका एक नोटिफेचन आपको मिल जाए क्यूंके फ्रेंट्स हम डेली स्पोर्ट से रिलेटिड वीडियो अपलोड करते हैं फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे किराची किंग के आल राउंडर शाहिदा अफरीदी शाहिदा अफरीदी की इसलामाबाद के खिलाफ पाकिसान सुपर लीग 3 के पहले क्वालिफाईर में शिरकत मश्कूक हो गई है जराई के मताबिक कराची किंग के आल राउंडर शाहिदा अफरीदी को एक बार फिर घुटने में तकलीफ शुरू हो गई है जिसकी वज़ा से 18 मार्च को दुबई में होने वाले पहले क्वालिफाई में इनकी शिरकत मश्कूक हो गई है जराई के मताबिक घुटने की तकलीफ की वज़ा से शाहिद आफरीदी पी एसल थ्री के इबतदाई चंद मैचिस में भी कराची किंग्स की नमाइंदगी नहीं कर सके थे और अब वो दुबारा नहीं और अब दुबारा इन्हें घुटने में दर्द की शिकायत हो गई है जराई के मताबिक शाहिद आफरीदी इसलामाबाद के खिलाफ एहम तरीन मैच में अपनी टीम की नमाइंदगी और फता हासिल करने के लिए बेचैन है अलबता इनकी दस्तियाबी का हत्मी फैसला M.R.I.S.C.E.N. की रिपोर्ट के रिपोर्ट आने के बाद ही होगा ख्याल रहे के 18 मार्च को होने वाले क्वालिफायर की फात्या टीम बराए रास्त फाइनल में जगा बना लेगी जबके शिक्स्त खाने वाली टीम को फाइनल तक की रिसाई का एक और मोका मिलेगा पिएसल थरीका फाइनल 25 मार्च को करांची के नैशनल स्टेडियम में होगा अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें शेयर करें और अगर आपको स्पोर्ट से लेटिड डेली अपडेट चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके साथ जो बैल का आईकन है उसको भी फॉलो करें थैंक्स फॉर वाचिंग अलाहाफिस